हेलो फ्रेंड्स मैं नाम आरगंडे तिरपाथी है आज के इस वीडियो में हम वार्टसप के एक ऐसा सेटिंग बताएंगे जो काफी कम लोगों को पता होगा जैसे कि होता क्या है कि कोई भी किसी को कोई फोटो भेज देता है और वो क्या करता है सीन कर लेता है या फिर उसके डिट फॉर इवरिवन नहीं सोकता है लेकिन मैं आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप दो महीना पहले भी किसी को आपने कोई वीडियो सेर कर दिया है कोई फोटो सेर्ज कर दिया है तो डिलीट फॉर इवरिवन आप कर सकते हैं वह कैसे कर सकते हैं उसका step by step मैं आपको बताऊंगा, वो आप करिए, आप 100% कर लेंगे. तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले अपने mobile का data आपको off करना होगा. Mobile data आप off करने के बाद आपको जाना पड़ेगा अपने setting में. setting में जाने के बाद आपको अपने जाना पड़ेगा आपको apps में. Apps में जाने के बाद आपको वहाँ पे वर्टसप दिखाई देगा, वर्टसप पे आपको trick करना होगा, वहाँ पे दो option आएगा, आपके सामने आप forcefully उसको stop करना पड़ेगा. यानि के वर्टसप को क्या करना होगा, आपको forcefully stop करना होगा, उसके बाद फिस setting में जाना होगा, date और time में जाना होगा, और आपको ये चूच करना होगा, कि जो फोटो या वीडियो हमने उनको भेजा हुआ है, कौन से date को, और कितना time हो रहा था है, वो जो वार्टसप में आपको show करता है, कि किस time में आपने फोटो या कि कोई chatting आपने भेजा हुआ है, किस date को भेजा हुआ है, सारा उसमें दिखता है, सेम उसी के around आपको time set करना अपने mobile phone में, और automatic जो date time है, उसको off कर देना है, और date or time set करना है, जो date को आपने भेजा था, जिस time को आपने भेजा था, वो time आपको अपने mobile में set करना है, set करने के बाद, फिर आप WhatsApp पे आना है, वाट्सप पे जब आप delete करेंगे, तो delete for everyone का option आजाएगा, आप वहाँ से delete for everyone कर सकते हैं, तो यह practical हमने किया है, आप भी करिया 100% successfully है, आप किसी को भी कोई चीज़ चैटिंग भेज देते हैं, उसको 2 दिन, 5 दिन, 1 महीने बाद भी, आप उसको delete for everyone कर सकते हैं, तो इस वीडियों बस इतना ही, thanks for watching,